Hello everyone, welcome to learneasy maths classes. आज इस video में मैं आपको integers की एक्सरसाइज 1c के क्वेश्चंस कराऊंगा। In the previous video I explain you exercise number 1B। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So today will start this exercise 1c। First question है, find the product of each of the following. आपको यहाँ प्रोडक्ट फाइंड करना है, तो प्रोडक्ट में हमें सिंपल मल्टीप्लाई करना होता है। फर्स्ट पार्ट में आपको माइनस का 48 मल्टीप्लाई माइनस का 50, दो integers दिए हैं। पहला इंटीजर जो है वो माइनस का 48 है और दूसरा इंटीजर माइनस का 50 है। तो जब भी हम प्रोडक्ट करते हैं ना मल्टीप्लाई, तो सबसे पहले साइन को चेक करेंगे। यहाँ पर साइन जो है ना वो दोनों के साइन चेक करके लगाया जाता है, बड़ी डिजिट का साइन नहीं लगाना। जब क्वेश्चन Addition या Subtraction का होगा तब आप जो है वो साइन बड़ी डिजिट का लगाओगे, ठीक है। तो ये Addition या Subtraction का क्वेश्चन नहीं है, हम इन दोनों integers को क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो मल्टीप्लिकेशन में कभी भी बड़े वाले दिखने, जो बड़ा इंटीजर दिखता है उसका साइन नहीं लगाया करते, ठीक है ना। दोनों साइन चेक करना है, माइनस इसमें है, माइनस इसमें है, तो माइनस और माइनस प्लस होता है, तो साइन जो है वो आप प्लस का लगाएंगे। अब 48 के मल्टीप्लाई 5 से रफ में करके देखना, जो लास्ट की ज़ीरो है ना वो तो लास्ट में आ जाएगी। अब आप रफ में 48 की 5 से जब मल्टीप्लाई करोगे तो आपको आंसर मिलेगा 240। तो फाइनल आंसर जो हो गया वो हो गया 2400 प्लस का, ठीक है ना। तो ये तो हो गया ए पार्ट। बी पार्ट देखें, तीन इंटीजर दिए हैं, पहला इंटीजर है माइनस नाइन, दूसरा इंटीजर है माइनस थ्री और तीसरा इंटीजर है माइनस सिक्स। तीन integers दिए हुए हैं और तीन integers में आप पहले दो का ग्रुप बनाओ, पहले आप इन दो की मल्टीप्लाई करो और तीसरे वाले को ना मल्टीप्लाई में एज it is लिख दो। अभी हम थर्ड वाला नहीं करेंगे, ठीक है। पहले इन दो को करो मल्टीप्लाई, तो माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से होगी, तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, मतलब इनको मल्टीप्लाई करके एक प्लस का नंबर बनेगा। नाइन थ्री जा क्या होता है ट्वेंटी सेवन, और ये ब्रैकेट में कर देंगे, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके बना प्लस का ट्वेंटी सेवन। अब जो थर्ड वाला था वो तो हमने एज it is लिख दिया था, इक्वल लगाओ। अब नेक्स्ट लाइन में आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करोगे, तो पहले तो आप साइन चेक करो, 27 का जो साइन है ना यहाँ वो प्लस है, 6 का जो साइन है वो यहाँ माइनस है, तो प्लस मल्टीप्लाई माइनस, उल्टे साइन है, तो जब उल्टे साइन होता है ना तो माइनस लगाया जाएगा, प्लस और माइनस माइनस। अब रफ में आप 27 के 6 से मल्टीप्लाई करोगे तो 27 मल्टीप्लाई 6 162 आ जाएगा, तो फाइनल आंसर हो गया माइनस का 162। देखिए पार्ट नंबर सी, सी पार्ट में चार इंटीजर है, पहला है माइनस टू मल्टीप्लाई, दूसरा है माइनस का फोर्टीन मल्टीप्लाई, तीसरा है माइनस का सिक्स मल्टीप्लाई, चौथा है माइनस का वन। चार integers हैं। चार इंटीजर में आपको करना क्या है, पहले आप दो का ग्रुप बनाओ, फिर अगले दो का ग्रुप बनाओ और इनको आपस में मल्टीप्लाई करो। और ये जो बीच में मल्टीप्लाई बच गया इसको आप बीच में ही यूज़ करना, ठीक है। तो यहाँ बीच में तो ये मल्टीप्लाई ही लगा देंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ एक इंटीजर लिखेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके यहाँ पर एक इंटीजर लिखेंगे। तो हम पहले साइन करते हैं, माइनस मल्टीप्लाई माइनस क्या हो जाएगा प्लस, टू की फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन टू जा क्या होता है ट्वेंटी एट। सिमिलरली यहाँ पर भी करना है, माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से करेंगे तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा प्लस, सिक्स मल्टीप्लाई वन करेंगे तो सिक्स वन जा क्या हो जाएगा सिक्स। अब नेक्स्ट वर्क आपको क्या करना है, यहाँ पर दो नंबर्स जो दिए हैं, ये जो दो नंबर हैं ट्वेंटी एट और सिक्स, इनमें आप पहले साइन को मल्टीप्लाई कर लो, plus multiply plus, plus plus क्या होगा प्लस का होगा। रफ में ट्वेंटी एट की मल्टीप्लाई आप सिक्स से करके देखना तो आपको आंसर मिलेगा वन हंड्रेड सिक्सटी एट। तो फाइनल आंसर जो पार्ट सी का है वो है वन हंड्रेड सिक्सटी एट। अब देखिए part number D, D part में twenty one into minus five into nine eight nine zero into zero. यहाँ पर कितने इंटीजर हैं, चार इंटीजर हैं और इन चार में से एक इंटीजर ज़ीरो है। तो जब भी कभी मल्टीप्लाई में ज़ीरो आ जाए तो बिना कुछ सोचे आप आंसर ज़ीरो ही लिखेंगे, तो क्योंकि ज़ीरो से जब प्रोडक्ट किया जाता है तो आंसर फाइनल ज़ीरो ही बनता है, ठीक है। तो डी पार्ट का आंसर आप डायरेक्टली लिखेंगे ज़ीरो, ठीक है। पार्ट नंबर ई देखो, ई पार्ट में है माइनस का ट्वेल्व माइनस का फाइव मल्टीप्लाई वन थाउजेंड। सबसे पहला वर्क आपको यहाँ बॉडमास फॉलो करना है। बॉडमास में ही पहले बी आता है, बी फॉर ब्रैकेट। तो ब्रैकेट के अंदर ये जो दो नंबर लिखे हैं ना, पहले आप इनको सॉल्व करो, मल्टीप्लिकेशन नहीं करना, मल्टीप्लिकेशन बाद में होगा, क्योंकि जब बॉडमास देखते हैं हम बॉडमास तो ब्रैकेट पहले आती है, मल्टीप्लाई बाद में आता है, तो मल्टीप्लाई थाउजेंड बाद में करेंगे, पहले ब्रैकेट के अंदर करेंगे। तो ब्रैकेट के जो अंदर है ना, यहाँ पर आपको मल्टीप्लिकेशन तो कहीं दिख नहीं रहा, वो तो ब्रैकेट के बाहर है मल्टीप्लाई, ब्रैकेट के अंदर तो मल्टीप्लाई नहीं है ना। तो यानी यहाँ पर जब मल्टीप्लिकेशन नहीं है तो आपको साइन बड़ी डिजिट का लगाना है। ब्रैकेट में जो साइन आएगा वो क्या आएगा, बड़ी डिजिट का। बड़ी कौन दिख रही है, ट्वेल्व बड़ा दिख रहा है, और इस ट्वेल्व का साइन क्या है, माइनस। तो जो बड़ा दिखने वाला नंबर है उसका साइन माइनस है, तो बड़े वाले का साइन लगा दिया यहाँ। फिर दोनों के साइन चेक करो, माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस। इसका मीनिंग है आप इन दोनों को प्लस कर दोगे, तो प्लस करोगे तो क्या बन जाएगा, ट्वेल्व और फाइव सेवनटीन। तो साइन तो बड़ी डिजिट का लगाया और माइनस और माइनस प्लस होता है, तो इसलिए इन दोनों को प्लस कर दिया। अब बारी है इनको मल्टीप्लाई करने की, तो इसकी मल्टीप्लाई इससे होनी है, तो पहले साइन, इसमें साइन है माइनस और इसमें साइन क्या है प्लस, कोई साइन ही नहीं है, वन थाउजेंड में कोई साइन ही नहीं है, इसका मतलब प्लस का साइन है। या तो दो साइन होते हैं, या तो वन थाउजेंड प्लस का हो सकता है या वन थाउजेंड माइनस का। माइनस तो लग नहीं रहा, तो जब माइनस नहीं होता ना तो वो प्लस होता है, तो माइनस और प्लस क्या हो जाएगा, माइनस सेवनटीन इंटू थाउजेंड करेंगे तो बन जाएगा सेवनटीन थाउजेंड। तो ये हो गया आपका part number E. Part number F देखें, bracket minus seven plus six into bracket minus का फोर्टी एट। सबसे पहला वर्क क्या है, ब्रैकेट के अंदर ये जो दो वैल्यू हैं पहले आप इनको सॉल्व करो, तो इस ब्रैकेट के अंदर वाले को सॉल्व करना है, लेकिन मल्टीप्लाई में जो माइनस फोर्टी एट है उसे कुछ नहीं करेंगे, वो एज it is आएगा। तो इनको सॉल्व करने के लिए एक सेवन और एक सिक्स, बड़ा कौन दिख रहा है, सेवन बड़ा दिख रहा है, साइन सेवन का क्या है, जो बड़ा दिखने वाला नंबर है सेवन, उसका साइन माइनस है, तो आंसर में क्या लगाओ, बड़े दिखने वाले नंबर का साइन माइनस लगा दो। फिर क्या करोगे, माइनस और प्लस क्या होता है माइनस, तो आप इन दोनों को माइनस करोगे, तो जब आप सेवन और सिक्स को माइनस करोगे तो आंसर आएगा वन। अब नेक्स्ट वर्क क्या करना है, माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से करेंगे, माइनस इंटू माइनस क्या होता है प्लस, वन की मल्टीप्लाई फोर्टी एट से करेंगे तो वन की मल्टीप्लाई जिससे मर्जी कर लो आंसर वही आएगा जो दूसरा नंबर होता है। तो वन इंटू फोर्टी एट आंसर क्या आएगा फोर्टी एट, तो फाइनल आंसर हो गया प्लस का फोर्टी एट। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number two, shopkeeper purchased one twenty four pencils. यहाँ पर सबसे पहले क्या बोला है, नंबर ऑफ पेंसिल्स कितनी है वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर। उसने परचेज्ड करी है, क्या करी है परचेज्ड। परचेज्ड वर्ड का मतलब होता है खरीदी है। At the rate of rupees four each, देखो ईच वर्ड आया, ईच का मतलब एक, एक पेंसिल परचेज का मतलब खरीदी है, कितने रुपए इसकी, फोर रुपीज़ की। तो वो कह रहा है एक सौ चौबीस पेंसिल खरीदी है टोटल। ईच पेंसिल मतलब एक पेंसिल की जो कॉस्ट है वो फोर रुपीज़ है। खरीदने को बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, तो हम लिखेंगे C P, C P of one pencil, एक पेंसिल की कॉस्ट कितनी है फोर रुपीज़। बट उसने जो शॉपकीपर ने परचेज़ करी थी वो वन पेंसिल परचेज़ नहीं करी थी, वन ट्वेंटी फोर पेंसिल परचेज़ करी थी। तो हम बनाएंगे cost price of one twenty four pencil.
तो 124 पेंसिल्स तो ज़्यादा हैं, और जब ज़्यादा पेंसिल ख़रीदेगा तो मनी भी ज़्यादा होगी, तो ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो जो 124 था उसकी मल्टीप्लाई 4 से कर देंगे। आप जब 124 इंटू फोर करोगे तो आंसर आपको मिल जाएगा 496 रुपीज़। तो शॉपकीपर ने एक पेंसिल चार रुपये की ख़रीदी थी, तो उस हिसाब से 124 पेंसिल जो उसने ख़रीदी है वो कितने की ख़रीदी है, 496 रुपीज़ की। अब आगे कह रहा है एंड सोल्ड देम, और उनको वो बेचता है रुपीज़ फाइव ईच, एक बेचता है, बेच रहा है, सोल्ड, सोल्ड के लिए हम क्या लिखेंगे, सेलिंग प्राइस, शॉर्ट में लिखते हैं एसपी, सेलिंग प्राइस। किसकी सेलिंग प्राइस, वन पेंसिल की। एक क्यों लिख रहा हूँ, यहाँ पे ईच वर्ड है, देखो पाँच रुपये ईच, यानी एसपी ऑफ वन पेंसिल जो है पाँच रुपये है। मतलब खरीदता तो एक पेंसिल चार की है, बेचता जब है एक पेंसिल तो वो कितने की बेचता है, पाँच रुपये की। अब आप बनाओ एसपी ऑफ टोटल पेंसिल कितनी थी उसके पास, 124, तो आप एसपी भी किसकी बनाओ, 124 पेंसिल्स की। तो 124 पेंसिल्स तो ज़्यादा हैं, और जब ज़्यादा पेंसिल बेचेगा तो उसके पास पैसे भी क्या आ जाएंगे, जब कोई सामान बेचेंगे तो जो पैसे आएंगे वो ज़्यादा आएंगे, क्योंकि इस बार पेंसिल जो है वो बहुत सारी हैं। तो एक पेंसिल पाँच रुपये की बेची गई, तो 124 पेंसिल्स तो ज़्यादा की बेची जाएंगी। ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, 124 की मल्टीप्लाई पाँच से, तो जब आप रफ में करोगे 124 इंटू फाइव तो आंसर बन जाएगा 620 रुपीज़। ठीक है, अब क्या देखना है आपने, एसपी मतलब बेची कितने रुपीज़ की, 620, सारी की सारी पेंसिल बेच दी और 620 रुपीज़ मिले। अब सीपी को देखो, सीपी का मतलब खरीदी थी सारी पेंसिल्स कितने की, 496 की। तो आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पर खरीदी तो कम की है, बेची ज़्यादा की है। तो जब कोई पर्सन ज़्यादा का सामान बेचेगा तो उसे क्या होगा, प्रॉफिट। और प्रॉफिट निकालने के लिए फार्मूला याद करना है, profit is equal to S P minus C P. S P सारी पेंसिल्स का कितना है 620 माइनस सी पी सारी पेंसिल्स का कितना है 496। अब आप क्या करेंगे, 620 में से माइनस करेंगे 496 को, तो आपको आंसर मिल जाएगा 124 रुपीज़ का। तो क्वेश्चन में पूछा था उसको प्रॉफिट कितना हुआ है, तो प्रॉफिट कितना हुआ है वो हमने फाइंड कर लिया, 124 रुपये का फ़ायदा हुआ था सारी पेंसिल्स बेचने के बाद। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। अब देखें question number three, tanker contain 983 litre of water. क्या बोला इन्होंने, टैंकर के अंदर इतना लीटर वाटर है, तो हम क्या लिखेंगे, वाटर in tanker, पानी जो टैंकर में है, इनका मतलब inside, water inside the tanker is how much litre, 983 litre के लिए कैपिटल एल बना, तो इतना पानी टैंकर के अंदर मौजूद है। Due to leakage in the tanker the quantity of water decrease. वो कह रहा है टैंक में एक होल हो रहा था जिसकी वजह से पानी लीक हो रहा था और क्वांटिटी जो थी पानी की वो कम हो रही थी। किस स्पीड से कम हो रही थी? 9 लीटर पर आवर। क्या लिखेंगे हम? वाटर जो है, वाटर क्या हो रहा था? डिक्रीज हो रहा था, कम हो रहा था। लिख दो water decrease in one hour. One का मतलब पर आवर। देखो यहाँ लिखा था ना, क्वेश्चन में बोला था 9 लीटर पर आवर। पर आवर का मतलब एक घंटे, एक घंटे में 9 लीटर पानी डिक्रीज हो रहा है। तो हमने लिख दिया water decrease in 1 hour is equal to 9 litre. ठीक है, 9 लीटर पानी डिक्रीज हो जाता है एक घंटे में। How much water will be left in the tanker after 5 hour. वो पूछ रहा है कितना पानी बचा 5 घंटे बाद, आफ्टर 5 आवर। तो यहाँ पे पूछ रहा है पानी बचा कितना है, वो तो हम बाद में फाइंड करेंगे कि पानी बचा कितना। पहले हम फाइंड करेंगे वाटर कम कितना हो गया 5 घंटे में। तो हमें यहाँ एक लाइन लिखनी है, water decrease in 5 hour. एक घंटे में वाटर कम हुआ 9 लीटर, तो 5 घंटे में पानी जो कम होगा वो तो ज़्यादा होगा, क्योंकि 5 घंटे में पानी ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा। तो ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई, तो 9 लीटर की मल्टीप्लाई 5 से कर देंगे, तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, तो forty five litre, forty five litre पानी क्या हो गया, वेस्ट हो गया, डिक्रीज हो गया, उस टैंक में से कम हो गया। ठीक है, अब क्वेश्चन पूछा था वाटर लेफ्ट बताओ, तो हम लिख देंगे लास्ट लाइन वाटर लेफ्ट, पानी जो बचा। वाटर लेफ्ट निकालने के लिए पहले आप क्या करोगे, टोटल वाटर मौजूद कितना था टैंक में 983, उसमें से हटा दो जो पानी अब 5 घंटे में ख़त्म हो गया लीकेज की वजह से 45 लीटर। तो 983 में से जब आप 45 को माइनस करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 938 लीटर। तो इतना वाटर उसके अंदर बच गया। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर 3 करेंगे। अब देखिए next question, question number 4, A part. In a test 4 marks are given for every correct answer. Every, every का मतलब हर एक करेक्ट आंसर के लिए मार्क्स जो हैं वो 4 हैं। ठीक है, आगे क्या बोला, minus two marks for every incorrect answer, और जो गलत आंसर होगा उसमें क्या होंगे, माइनस के 2। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या लिखना है, Marks for one correct answer. One क्यों लिखा? यहाँ पे एवरी वर्ड है ना, एवरी का मतलब हर एक, इसलिए हमने वन लिखा। तो mark for one correct answer, अगर एक सही जवाब होगा तो उसके लिए कितने मार्क मिलेंगे? फोर। ठीक है, अब marks for one incorrect answer, वो कह रहा है माइनस के टू होने हैं mark. Every incorrect answer, every का मतलब हर एक गलत जवाब में माइनस टू होने हैं। तो हमने भी यहीं वही लाइन लिखनी है, मार्क्स जो एक गलत जवाब पे मिलेंगे वो कितने हैं? Minus two. Rahul answered all the thirty question, Rahul ने आंसर दिए ऑल द थर्टी, तो टोटल आंसर कितने हैं? टोटल क्वेश्चंस जो राहुल ने आंसर दिए थे वो कितने थे? थर्टी। ठीक है, twenty five answers were correct, number of correct answer कितने सही जवाब थे? ट्वेंटी फाइव। टोटल क्वेश्चंस उसने कितने सॉल्व करे थे? थर्टी, जिनमें से करेक्ट आंसर कितने थे? ट्वेंटी फाइव। तो आप क्या लिखेंगे अब? नंबर ऑफ इनकरेक्ट आंसर, कितने सवाल गलत थे। तो तीस तो उसने सारे दिए थे, जिसमें से पच्चीस सही थे, तो सही वाले हटा दें तो पाँच सवाल बचेंगे। तो पाँच सवाल ऐसे थे जो उसके क्या थे? गलत। अब नेक्स्ट वर्क क्या करना है, करेक्ट आंसर पच्चीस है तो हम निकालेंगे मार्क्स, कितने मार्क्स मिलेंगे, marks for twenty five correct answer. हम क्या निकाल रहे हैं, कितने मार्क्स मिलेंगे पच्चीस सही जवाब के लिए। एक सही जवाब, एक सही जवाब में कितने मार्क हैं? चार, तो चार से मल्टीप्लाई हो जाएगी पच्चीस की। क्यों मल्टीप्लाई? क्योंकि भैया एक सही जवाब में चार अंक मिलेंगे तो पच्चीस सही जवाब होंगे, तो बहुत सारे जवाब सही होंगे तो क्या होगा, मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे। ज़्यादा के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई, यानी सौ मार्क मिलेंगे। अब गलत वालों की बात करें, गलत कितने थे उसके, नंबर ऑफ इनकरेक्ट आंसर पाँच, पाँच गलत भी थे, तो हम क्या लिखेंगे, marks for five incorrect answer, पाँच गलत जवाब के लिए मार्क्स। एक गलत जवाब होगा तो कितने दे रहे थे मार्क्स, माइनस टू। तो अब तो पाँच गलत जवाब हैं, तो पाँच तो बहुत सारे गलत जवाब हैं, तो बहुत सारे गलत जवाब होंगे तो कटेंगे मार्क्स ज़्यादा, ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो एक सवाल में माइनस टू होने थे, लेकिन यहाँ पर पाँच गलत जवाब थे तो ज़्यादा होंगे, ज़्यादा के लिए मल्टीप्लाई, तो ये बन जाएगा माइनस का टेन।
अब नेक्स्ट वर्क क्या करेंगे, ये मार्क्स कौन से हैं, 25 सही जवाब के। ये मार्क्स कौन से हैं, 5 गलत जवाब के। ये प्लस में है तो ये जुड़ेंगे, ये माइनस में है तो ये घटेंगे। फाइंड करना है what was Rahul total score. At last हम लिख देंगे राहुल का, राहुल का टोटल स्कोर क्या है। टोटल स्कोर देखने के लिए आप क्या करोगे, पहले तो सही जवाब जो 25 थे उसके मार्क्स लिख दो, कितने थे, 100। ये तो उसे मिले थे सही जवाब पर, लेकिन कुछ सवाल उसके 5 जो थे वो गलत भी थे, तो गलत के लिए कटने हैं इनमें से। कितने कटेंगे ये हमने लिखे रखा है, कितने हैं ये माइनस कितने होंगे, 10, ठीक है ना। तो 100 में से 10 हट जाएगा तो 90 मार्क्स उसके आए हैं। तो क्वेश्चन पूछा था राहुल का टोटल स्कोर बताओ, तो राहुल का टोटल स्कोर क्या था, 90 था। वैसे तो उसको मिलने चाहिए थे 100, लेकिन उसने 5 सवाल गलत भी दिए थे जिसकी वजह से 10 कटे थे। 10 नंबर क्या थे, कटे थे, इसीलिए इसका जो साइन है ना वो माइनस में है क्योंकि ये कटे हैं, ठीक है। तो हमने क्या करा, सही वालों का यहाँ लिख दिया, गलत वालों का यहाँ लिख दिया और इन्हें साइन को चेक करके सॉल्व कर दिया। तो राहुल को कितने स्कोर मिला है, 90। तो इस तरह से ए पार्ट होना ही है। अब देखिए B part, in a unit test 30 questions are there, तो टोटल क्वेश्चंस कितने हैं वो लिख देते हैं। क्वेश्चन में बोला टोटल क्वेश्चंस जो हैं वो 30 है। 3 marks are awarded for every correct answer, तो हम भी लिख देते हैं क्या, मार्क्स फॉर एवरी के लिए 1 लिखो, मार्क फॉर 1 करेक्ट आंसर। यहाँ पे एक वर्ड है अवॉर्डेड, अवॉर्डेड का मतलब जुड़ेंगे। कितने मार्क जुड़ेंगे, 3 मार्क जुड़ेंगे अगर एक जवाब सही होगा। तो mark for 1 correct answer क्या है, 3। 1 मार्क is deducted, deducted का मतलब कटेंगे, जो वैल्यू कटेगी उसमें आप माइनस लेना, जैसे कि अभी हमने पार्ट नंबर ए में करा था ना, बिल्कुल सेम काम करना है। तो एक मार्क डिडक्ट होंगे मतलब माइनस होंगे, किसके लिए, फॉर एवरी इनकरेक्ट आंसर। तो हम क्या लिखेंगे, marks for 1 incorrect answer, एक गलत आंसर पे मार्क कितने मिलेंगे, वो तो डिडक्ट होने हैं, तो डिडक्ट के लिए क्या लगाओगे, माइनस। कितने मार्क डिडक्ट होने हैं, 1 मार्क। यहाँ पे लिखा था ना 1 मार्क is deducted, इसलिए जो 1 मैंने लिया वो डिडक्ट वर्ड की वजह से माइनस का लिया, ठीक है ना। अब आगे Zero mark is given for question not attempt. Zero mark उसके लिए होंगे जो क्वेश्चन आप छोड़ दोगे, करोगे नहीं, ठीक है। तो इसमें कोई यूज़ नहीं है, इसे छोड़ दो आप। Naitik get six correct and three incorrect answer. तो नैतिक जो है उसके छः सही जवाब हैं, तो हम पहले फाइंड करते हैं क्या, marks for six correct answer, marks जो मिलेंगे छः सही जवाब के लिए। तो छः सवाल अगर सही होंगे तो मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे, क्योंकि एक सवाल अगर करेक्ट होता है तो आंसर में कितने मार्क मिल रहे हैं, तीन। तो एक सही होने पे तीन मिल रहे हैं, तो छः सही होने पे ज़्यादा मिलेंगे। ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, छः की तीन से मल्टीप्लाई अट्ठारह मार्क मिलेंगे प्लस में, ठीक है। अब हम उसके गलत जवाबों की बात करें, तीन जवाब इनकरेक्ट थे उसके, तो हम लिखेंगे मार्क्स जो तीन गलत जवाब होंगे उनके लिए। हमने यहाँ क्या लिखा, marks for three incorrect answer, तीन गलत जवाब के लिए। तो एक गलत जवाब होगा, एक इनकरेक्ट, एक अगर इनकरेक्ट होगा तो नंबर जुड़ने नहीं कटने हैं, इसीलिए इसमें क्या है माइनस वन। तो एक गलत जवाब होने पे माइनस वन है, तो तीन गलत जवाब होने पे ज़्यादा गलत होंगे तो ज़्यादा कटेंगे, तो ज़्यादा के लिए क्या करना है, मल्टीप्लाई। तो तीन गलत जवाब थे तो तीन की मल्टीप्लाई एक गलत जवाब वाले आंसर से, एक गलत जवाब वाला क्या था माइनस का वन, और जब आप इन्हें माइनस करोगे, सॉरी मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस और माइनस तो माइनस हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री। तो ये जो मार्क्स हैं अट्ठारह, ये छः सही वालों के हैं, और ये जो माइनस तीन है वो तीन गलत वालों के लिए है। फाइंड क्या करना था, फाइंड करना है फाइनल स्कोर। तो लास्ट में क्या लिखना है, उसका फाइनल स्कोर। फाइनल स्कोर के लिए क्या करेंगे, सही वाले अट्ठारह थे इनको लिखो, तो सही जवाब की वजह से उसे अट्ठारह मार्क मिले, लेकिन कुछ कट भी गए क्योंकि उसने सारे सही नहीं दिए थे, तो तीन उसके कटे भी थे, तो माइनस तीन और कर दो, तो अट्ठारह में से तीन गया पंद्रह, तो उसको जो मार्क्स मिलने हैं वो कितने मिलने हैं, पंद्रह मार्क्स। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी पार्ट करेंगे। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Question number five, A part, verify the following. Verify करना है, क्वेश्चन है eighteen into bracket seven plus minus three is equal to eighteen into seven plus eighteen into minus three.
यहाँ पर वेरीफाई वर्ड आ रहा है। वेरीफाई वर्ड का मतलब क्या होता है? वेरीफाई वर्ड का मतलब होता है साबित करना। साबित करना है कि ये सॉल्व करने के बाद आंसर जो आएगा वो इक्वल होगा इनको सॉल्व करके जो आंसर आएगा उनके। मतलब लेफ्ट हैंड को और राइट हैंड को आपको क्या करना है, यहाँ इक्वल साबित करना है। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना, दोनों साइडों को सॉल्व करते जाना है जैसे ये लिखे हुए हैं, ठीक है। देखो इक्वल था, इक्वल के इधर वाली साइड क्या होती है, लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। इक्वल के इधर वाली साइड क्या होती है, राइट हैंड साइड। हम दोनों को सॉल्व करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड क्या लिखी हुई थी, eighteen multiply eighteen multiply seven plus bracket में माइनस थ्री, बीच में लाइन खींच लेते हैं। अब इधर राइट हैंड साइड लिखते हैं eighteen into seven plus eighteen into minus three. तो ये तो क्वेश्चन था, लेफ्ट हैंड भी लिख दी हमने, राइट हैंड भी लिख दी। अब नेक्स्ट वर्क क्या करना है, बॉडमास फॉलो करेंगे। BODMAS, B O D M A S, B for bracket. देखो यहाँ पे ये ब्रैकेट है, ब्रैकेट के बाहर एक साइन प्लस है और अंदर साइन क्या है, माइनस। तो सबसे पहले आप ये बिग ब्रैकेट सॉल्व नहीं करोगे, पहले आप ये स्मॉल ब्रैकेट सॉल्व करोगे, ठीक है ना। तो पहले हम स्मॉल को सॉल्व करते हैं, एटीन मल्टीप्लाई बिग ब्रैकेट ऐसी, सेवन भी ऐसी, प्लस और माइनस जब सॉल्व करोगे तो प्लस और माइनस क्या होगा, माइनस, और बचेगा कौन, थ्री, बिग ब्रैकेट क्लोज। अब हम ये बिग ब्रैकेट करेंगे तो एटीन इंटू सेवन में से जब थ्री माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, फोर। अब आप 18 की 4 से मल्टीप्लाई करोगे तो बन जाएगा 72। ये तो मैंने लेफ्ट हैंड को सॉल्व करा और आंसर क्या फाइंड करा, 72। वेरीफाई का क्वेश्चन था तो वेरीफाई में राइट हैंड को भी सॉल्व करके 72 ही आना चाहिए। तो आप क्या करोगे, 18 की मल्टीप्लाई 7 से करोगे तो ये हो जाएगा 126 प्लस 18 की मल्टीप्लाई माइनस थ्री से करनी है। देखो ये माइनस थ्री है, अट्ठारह की मल्टीप्लाई माइनस तीन से, अट्ठारह कौन से साइन का है, प्लस का, तीन कौन से साइन का है, माइनस का। देखो अट्ठारह के उल्टे हाथ पे यहाँ, यहाँ तो कोई साइन नहीं है, वो तो प्लस जो है ना वो तो ब्रैकेट के बाहर है, आप तो ब्रैकेट के अंदर देखो बस। अट्ठारह का कोई साइन ही नहीं लग रहा था, इसका मतलब अट्ठारह एक कैसे साइन का है नंबर, प्लस साइन का। तो अट्ठारह में प्लस मल्टीप्लाई तीन में माइनस, तो प्लस मल्टीप्लाई माइनस क्या होता है, माइनस। एटीन थ्री जा करेंगे तो बन जाएगा फिफ्टी फोर। दो साइन आपको नज़र आ रहे हैं, एक तो ये वाला प्लस जो यहाँ लगा दिया और एक जो इन्हें मल्टीप्लाई करके माइनस आया, तो ये ब्रैकेट ले लेंगे। अब नेक्स्ट बार क्या करेंगे, ब्रैकेट को हटाएंगे तो 126 प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, माइनस अब इन दोनों को क्या करना है, माइनस करना है, तो हम सिक्स में से फोर को माइनस करेंगे टू आएगा, ट्वेल्व में से फाइव को माइनस करेंगे तो सेवन आएगा। तो हमने यहाँ लेफ्ट हैंड को भी सॉल्व कर दिया, राइट हैंड को भी। अब आप जब इनको देखोगे तो आंसर आपको क्या नज़र आ रहे हैं, इक्वल। क्वेश्चन में भी यही कहा था कि वेरीफाई करो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड के आंसर इक्वल आएंगे, तो आ गए इक्वल। तो बट एट लास्ट बस हमें लास्ट में क्या लिखना है अब, at last we will write left hand side is equal to right hand side, hence proved. तो जो चीज़ हमें प्रूव करनी थी वो आ गई। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ए करेंगे। अब देखिए फिफ्थ का बी, बी पार्ट भी ऐसे ही है। क्वेश्चन क्या है, bracket minus twenty one into bracket minus four plus minus six big bracket close equal big bracket small bracket minus twenty one into minus four plus, यहाँ ब्रैकेट क्लोज हो गई थी। फिर है big bracket minus twenty one into minus six big bracket close. तो यहाँ पर भी क्वेश्चन वही था, वेरीफाई करना है, और वेरीफाई आप जानते हैं, अभी हमने पार्ट नंबर ए में भी करा है वेरीफाई। क्या करना है वेरीफाई में, लेफ्ट हैंड साइड एक तरफ लिखेंगे, ठीक है, और राइट हैंड साइड दूसरी तरफ, क्योंकि यहाँ जगह कम है तो मैं नीचे लिख देता हूँ, ठीक है, राइट हैंड साइड में नीचे कर देता हूँ। कंपलसरी नहीं है कि आप लेफ्ट हैंड साइड के इधर ही राइट हैंड साइड को लिखकर सॉल्व करो, जैसे मैंने यहाँ बताया था, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। पहले आप लेफ्ट हैंड साइड को कर लो, फिर इसके नीचे हेडिंग डाल के आर एच एस को कर लो, ऐसे भी कर सकते हो, ठीक है। तो चलो पहले एल एच एस लिखते हैं, left hand side. Left hand side में क्वेश्चन था minus twenty one into big bracket minus four plus minus six big bracket close. सबसे पहले यहाँ पर आपको बॉडमास फॉलो करना है, बी फॉर ब्रैकेट। तो ब्रैकेट स्मॉल वाली देखो, इस स्मॉल ब्रैकेट के अंदर एक ही नंबर है तो इसे तो एज it is छोड़ दो। इस स्मॉल ब्रैकेट के अंदर भी एक ही नंबर है और यहाँ पे भी एक ही नंबर है। यहाँ हम एक काम कर सकते हैं बस कि स्मॉल ब्रैकेट के बाहर जो साइन है उसको अंदर वाले साइन से चेक करके एक ही बना दें। तो क्वेश्चन होगा minus twenty one multiply big bracket minus four, ये स्मॉल ब्रैकेट हटा दी। अब प्लस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस और माइनस होता है माइनस, बचेगा सिक्स, तो ये ब्रैकेट भी हट गई। अब माइनस का फोर और माइनस का सिक्स जो होता है ना वो होता है माइनस का टेन। साइन तो बड़ी डिजिट का आएगा जो सिक्स है, तो बड़ी डिजिट का तो साइन लगा दिया सिक्स का। फिर माइनस और माइनस प्लस होता है तो इन्हें प्लस कर दिया, ठीक। और लेफ्ट हैंड ये मल्टीप्लाई के इधर उल्टे हाथ पर क्या लिखा हुआ है, माइनस का ट्वेंटी वन। अब आप इनकी मल्टीप्लाई करोगे तो सबसे पहला काम माइनस इंटू माइनस तो प्लस हो जाएगा, 21 की 10 से करोगे तो आंसर बनेगा 210। तो ये तो होगी इसका लेफ्ट हैंड साइड हो गया। अब बारी है राइट हैंड साइड की। राइट हैंड साइड में क्वेश्चन क्या था, ये लिखा हुआ है हमने, दोनों राइट हैंड साइड में थे, big bracket minus twenty one into minus four big bracket plus minus twenty one into minus six. यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या करना है, पहले आप ये बिग ब्रैकेट के अंदर जो मल्टीप्लाई है इनको करो और दूसरी बिग ब्रैकेट में जो मल्टीप्लाई है उनको करो, ठीक है। तो माइनस इंटू माइनस तो हो जाएगा प्लस, ट्वेंटी वन इंटू फोर जब आप रफ में करोगे तो बन जाएगा एट्टी फोर। आगे क्या साइन है प्लस, ये प्लस यहाँ लगा दिया। माइनस इंटू माइनस क्या होता है प्लस, वो तो हम लगा चुके हैं। ट्वेंटी वन की बस सिक्स से मल्टीप्लाई होगी तो ट्वेंटी वन सिक्स का क्या होता है वन ट्वेंटी सिक्स। अब नेक्स्ट वर्क क्या करना है आपने, आप इन दोनों को ऐड कर लोगे, एक आपका है 84 और दूसरा आपका है 126, दोनों को प्लस करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा 210। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर बी पार्ट का। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर फाइव के दोनों पार्ट करेंगे, ठीक। इसमें लास्ट में एक लाइन और लिख देना, वेरीफाई था ना, वो मैं भूल गया आपको यहाँ लिखवाना, जैसे हमने यहाँ लिखा था। क्या लेफ्ट हैंड साइड का आंसर देखो, लेफ्ट हैंड साइड का आंसर क्या था 210 प्लस का, राइट हैंड साइड का आंसर भी क्या आया 210 ही आया प्लस का। तो एट लास्ट ये और लिख देना L H S is equal to R H S hence proved. तो जो चीज़ हमें वेरीफाई करनी थी वो प्रूव हो चुकी है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन की हेडिंग है determine the integer whose product with minus one is, ये तीन पार्ट दिए हैं। तो जब ये तीनों पार्ट करोगे ना तो ये लाइन आपको हर बार रीड करनी है। ये जो हेडिंग है ना, ये हेडिंग फर्स्ट पार्ट में भी रीड करनी है, सेकंड में भी रीड करनी है और थर्ड में भी। तो पहला पार्ट करते हैं। वो कह रहा है डिटरमाइन द इंटीजर, वो कह रहा है पता करो एक इंटीजर जिसकी मल्टीप्लाई हम माइनस वन से करें। तो वो कह रहा है यहाँ पर एक इंटीजर पता करो और उसकी मल्टीप्लाई जब हम माइनस वन से करें तो आंसर is minus twenty two. तो मल्टीप्लाई करके आंसर जो आएगा ना, इज वर्ड देख रहे हो, इज के लिए आप इक्वल लगाना और आगे क्या लिख देना माइनस का ट्वेंटी टू।
तो उसने कहा है पता करो कि यहाँ पर कौन सा इंटीजर है और इसकी मल्टीप्लाई माइनस वन से जब करी जाएगी तो answer will be minus twenty two. ऐसा क्वेश्चन था। तो हमें यहाँ पता करना है कि यहाँ क्या आएगा। तो हम यहाँ पर ना एक अल्फ़ाबेट ए भर देते हैं, कैपिटल ए, ठीक है। तो हमें यहाँ अब करना क्या है, ये जो ए हमें फाइंड करना है ना, इसको अकेले बनाना है। इसको क्या करेंगे, अकेले। तो अकेले बनाने के लिए ये जो मल्टीप्लाई का माइनस वन है ना, ये इधर आ जाएगा। तो ये तो मल्टीप्लाई में था माइनस वन, तो मल्टीप्लाई वाली चीज़ जब राइट हैंड पे आएगी माइनस ट्वेंटी टू के पास तो वो डिवाइड में आएगी, क्योंकि इधर मल्टीप्लाई में था तो मल्टीप्लाई का उल्टा डिवाइड होता है, तो अपॉन में लिख देंगे, अपॉन मीन्स डिवाइड। तो माइनस का वन यहाँ अपॉन में लिख देना है और लेफ्ट हैंड पे कौन रह जाएगा, ए। माइनस ऊपर और माइनस नीचे जब आए तो कट जाते हैं, तो आंसर आ जाएगा ए का ट्वेंटी टू। तो क्वेश्चन में पूछा था डिटरमाइन करो इंटीजर, तो वो हमने इंटीजर पता कर लिया, उस इंटीजर की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी टू। बी पार्ट भी ऐसी होगा। क्वेश्चन की हेडिंग तो पढ़नी ही है, determine the integer whose product with minus one is thirty seven. वो कह रहा है पता करो कि यहाँ डैश में क्या इंटीजर लिया जाए, अगर उसकी मल्टीप्लाई करें माइनस वन से आंसर is thirty seven. तो मल्टीप्लाई करके इक्वल में आंसर थर्टी सेवन आएगा। यहाँ पर क्या भरो, ए। इस ए को फाइंड करना है तो मल्टीप्लाई का वन इधर ले आओ तो डिवाइड में आ जाएगा, तो a is equal to thirty seven divide minus one. अब नीचे माइनस और ऊपर कोई साइन नहीं है, ऊपर कोई साइन नहीं है तो ऊपर का मतलब प्लस है यहाँ, जब कोई साइन ना हो तो, तो माइनस नीचे प्लस ऊपर, तो माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस, तो माइनस साइन लगाएंगे। बड़ी डिजिट का साइन नहीं देखेंगे हम, यहाँ पर इन दो नंबरों को डिवाइड कर रहे हैं, अपॉन है ना, तो अपॉन का मतलब क्या होता है, डिवाइड। तो बड़ी डिजिट का साइन तो तब लगाते हैं जब हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन कर रहे हो, तब बड़ी डिजिट का साइन लगता है। बट यहाँ पर हम बड़े नंबर का साइन नहीं देख रहे क्योंकि यहाँ हम डिवाइड कर रहे थे, तो इसीलिए प्लस ऊपर माइनस नीचे, तो प्लस और माइनस क्या हो गया, माइनस। वन से थर्टी सेवन को डिवाइड करना है तो वन से डिवाइड करके आंसर वही आता है। तो फाइनल आंसर जो पार्ट बी का हुआ वो हुआ माइनस का थर्टी सेवन। तो इस तरह से पार्ट नंबर बी करेंगे। सी पार्ट भी ऐसे ही है। Determine the integer whose product with minus one is zero. वो कह रहा है पता करो यहाँ कौन सा इंटीजर लिया जाए जिसका प्रोडक्ट माइनस वन से करें तो आंसर ज़ीरो आए, ऐसा क्वेश्चन में कहा है। तो यहाँ पर हमने अल्फ़ाबेट ए भर दिया। अब इस ए को फाइंड करने के लिए ज़ीरो के डिवाइड में आ जाएगा, क्योंकि यहाँ ये जो माइनस वन था ये मल्टीप्लाई में था, तो उधर जाके डिवाइड में आएगा, ठीक है। अब ज़ीरो को आप किसी भी टेबल से डिवाइड कर लो, किसी भी टेबल से, आंसर तो ज़ीरो ही आएगा, ना तो उसमें प्लस साइन आएगा ना ही उसमें माइनस साइन आएगा। तो फाइनल आंसर जो सी पार्ट का है वो है आपका ज़ीरो। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर सिक्स के तीनों पार्ट करेंगे।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number 7, a certain freezing process require the room temperature to be lowered from 40 degree Celsius at the rate of 5 degree Celsius every hour. इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है? वो कह रहा है सर्टेन फ्रीजिंग प्रोसेस, अगर आप कोई भी चीज़ जमाना, फ्रीज करना चाहते हो तो उसमें क्या चाहिए? उसमें ये चाहिए कि जो रूम का टेम्परेचर है उसे लो किया जाए, कम किया जाए। फ्रॉम मीन्स यहाँ से, मतलब अभी रूम का टेम्परेचर इतना चल रहा है 40, और 40 से कम कर दो at the rate of 5 degree every hour. तो वो कह रहा है अभी जो रूम का टेम्परेचर चल रहा है वो 40 है और इसको लोअर करो 40 से, और स्पीड क्या है, 5 डिग्री कम होना चाहिए हर एक घंटे में। तो हम सबसे पहले क्या लिखते हैं, temperature of room now, now means अब रूम का जो टेम्परेचर है अब वो कितना है, 40 डिग्री सेल्सियस। वो कह रहा है रूम का जो टेम्परेचर है वो कम करो 40 से, तो मतलब अभी जो रूम का टेम्परेचर चल रहा है वो 40 चल रहा है और 40 से कम कर दो। कैसे कम कर दो, 5 डिग्री हर घंटे कम करो। तो यहाँ पे क्या लिखो, temperature lowered in 1 hour, every hour बोला ना, एवरी का मतलब हर एक घंटे में कितना डिग्री कम हो रहा है, 5 डिग्री टेम्परेचर कम हो रहा है, ठीक है। तो हमने लिख दिया रूम का जो टेम्परेचर था वो 40 था और इस 40 को कम करना है और इस तरह से कम करना है कि एक घंटे में 5 डिग्री कम हो, ठीक है। वो कह रहा है what will be the room temperature 10 hours after the process begin. वो कह रहा है क्या होगा रूम का टेम्परेचर 10 घंटे बाद। 10 घंटे बाद की बात कर रहा है तो हम लिखेंगे टेम्परेचर कम हो रहा था हर घंटे में 5-5 डिग्री, तो temperature lowered in 10 our पता करेंगे कितना होगा। एक घंटे में 5-5 डिग्री कम हो रहा है ऐसा क्वेश्चन ने कहा। तो हमारे मुताबिक 10 घंटे में कितना होगा, जब एक घंटे में 5 डिग्री कम हो रहा है तो 10 घंटे तो बहुत ज़्यादा होते हैं, तो 10 घंटे में तो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा, 10 घंटे में बहुत ज़्यादा कम होगा। तो ज़्यादा के लिए क्या करेंगे, मल्टीप्लाई 5 इंटू टेन, मतलब 50 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रूम का क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। अब आप लिखो नाउ, नाउ मीन्स अब, now the temperature of room is, now the temperature of room is, अब जो टेम्परेचर रूम का है वो क्या है, पहले क्या चल रहा था 40 डिग्री सेल्सियस, ये कम हो रहा था तो कम के लिए क्या कर दिया माइनस, 5 घंटे में कितना कम हुआ था 50 डिग्री कम हुआ था, तो पहले था 40, 40 में कम कर दिया, कितना कम, जो 5 घंटे में 50 डिग्री कम हुआ था। बड़ा कौन दिख रहा है इसमें, 50 बड़ा दिख रहा है, तो बड़ी डिजिट का साइन, माइनस और प्लस माइनस होता है, आप इन्हें माइनस करोगे तो आंसर बनेगा माइनस का 10 डिग्री सेल्सियस। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number eight, A part, find the product using suitable property. वो कह रहा है आप यहाँ प्रोडक्ट तो फाइंड करो लेकिन प्रॉपर्टी यूज़ करके, ठीक है ना, प्रॉपर्टी यूज़ करनी है, सिंपल जो है सॉल्व नहीं कर देना है। तो प्रॉपर्टी पहले पता करेंगे कि कौन सी प्रॉपर्टी यहाँ लगनी चाहिए। देखो 56 इंटू माइनस का 48 प्लस माइनस का 48 इंटू माइनस का 66, ये क्वेश्चन है। एक तो मल्टीप्लाई इन दो के बीच में है, यहाँ तो प्लस आ गया, इन दो के बीच में भी क्या है, मल्टीप्लाई। अगर हम इनमें और इनमें ध्यान से देखें तो एक चीज़ दोनों में सेम है। कौन है दोनों में सेम? ये माइनस का 48। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि माइनस का जो 48 है ना वो दोनों तरफ बटा हुआ है, इसको भी बांट रखा है 48 और इसको भी बांट रखा है। मतलब ये जो हमने एक लाइन खींची, एक लाइन इधर, प्लस के लेफ्ट हैंड पे एक चीज़ है और प्लस के राइट हैंड पे एक चीज़ है। तो लेफ्ट हैंड में भी माइनस का 48 दिख रहा है और राइट हैंड पे भी माइनस का 48 दिख रहा है। तो मतलब माइनस का 48 दोनों तरफ क्या हुआ हुआ है, बटा हुआ है। बटे हुए को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, बांटने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूट। तो यहाँ पर ये जो प्रॉपर्टी है ना वो कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ हो रही है, डिस्ट्रीब्यूटिव, Distributive property. हम यहाँ Distributive property use कर रहे हैं। Distributive property में एक वैल्यू दो जगह दिखाई देती है, वो दो बार दो चीज़ों में बटी हुई होती है। तो यहाँ पर पहली चीज़ क्या थी, 56, तो माइनस का 48 56 को भी बांट रखा है और माइनस का 48 माइनस के 66 को भी बांट रखा था। तो माइनस के 48 को दोनों में बांटा हुआ था, तो इसलिए प्रॉपर्टी कौन सी है, Distributive property. अब सेम दिखने वाली चीज़ ना आप ब्रैकेट के बाहर निकाल दो कॉमन मल्टीप्लाई लगा के, ठीक है। तो मैंने माइनस का जो 48 दिख रहा था वो माइनस का 48 मल्टीप्लाई लगा के ब्रैकेट के बाहर कॉमन ले लिया। अब यहाँ से भी हट जाएगा और यहाँ से भी हट जाएगा, तो यहाँ क्या दिखाई देगा, 56, फिर आगे क्या दिखाई देगा, प्लस, ये तो हट चुका क्योंकि मैंने इसे बाहर लिख दिया, प्लस दिखाई दिया, ये भी हट चुका, ये मैंने बाहर लिख दिया। अब आगे क्या है, माइनस का 66, दो साइन आ रहे हैं, प्लस भी आ रहा है और माइनस भी, तो क्या लगाओगे यहाँ, ब्रैकेट। तो हमने क्या करा, जिनको हटाना था इसको और इसको, इनको हटा दिया। एक 56 दिख रहा था वो लिख दिया, एक बीच में प्लस दिख रहा था वो लिख दिया, और एक माइनस का 66 दिख रहा था वो लिख दिया। अब ब्रैकेट हटाएंगे छोटी वाली, तो जब आप स्मॉल ब्रैकेट हटाओगे तो माइनस का 48 इंटू फिफ्टी सिक्स ऐसे ही आएगा, प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस।
तो हम यहाँ लिख देंगे माइनस का सिक्सटी सिक्स। अब नेक्स्ट वर्क क्या करेंगे, माइनस का फोर्टी एट इंटू, इनमें जो बड़ी वैल्यू दिख रही है, कहीं पे मल्टीप्लाई तो है नहीं यहाँ, यहाँ कहीं मल्टीप्लाई या डिवाइड है या नहीं ना, तो हम बड़ी डिजिट दिखने वाले का साइन लगाएंगे। सिक्सटी सिक्स बड़ा दिख रहा है, इसका साइन माइनस है, तो यहाँ माइनस आना है, ठीक है। लेकिन इसमें प्लस है और इसमें माइनस है, तो प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस। हम इन्हें माइनस करेंगे तो माइनस करके आंसर जो बनेगा वो क्या बनेगा, इन्हें टेन बनेगा। इसको आप एक ब्रैकेट में लिख दो। ब्रैकेट में क्यों लिखा, क्योंकि भाई टेन में भी एक साइन है और इसके पीछे मल्टीप्लाई था, तो दो साइन अलग दिखाने के लिए हमने यहाँ ब्रैकेट का यूज़ करा। अब minus into minus, minus minus क्या होता है, प्लस फोर्टी एट टेन जा करेंगे तो क्या बनेगा, फोर एट्टी। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर एट्थ के ए पार्ट का। अब एट्थ का बी देखें, एट के बी में eight into fifty three into minus one twenty five ये दिया हुआ है। यहाँ पे हेडिंग में लिखा था कि आप जो है ना प्रॉपर्टी यूज़ करो। प्रॉपर्टी पिछले क्वेश्चन में तो आपने यूज़ कर ली, पता कर लिया था कि कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है, भाई डिस्ट्रीब्यूटिव थी, ठीक है। अब यहाँ जो है तीन वैल्यू दी हुई है और तीनों के बीच में मल्टीप्लाई दिखेगा आपको, एट और फिफ्टी थ्री इनके बीच में मल्टीप्लाई, फिफ्टी थ्री और माइनस का वन ट्वेंटी फाइव इन दोनों के बीच में भी क्या है मल्टीप्लाई। देखो मल्टीप्लाई आ रहे हैं ना, तो तीनों वैल्यूज़ के बीच में क्या आ रहे हैं मल्टीप्लाई। अब यहाँ प्रॉपर्टी यूज़ करनी है, हम यहाँ पर ना रीअरेंजमेंट करते हैं, मतलब हम आठ के साथ फिफ्टी थ्री को मल्टीप्लाई ना करें, आठ के साथ माइनस के एक सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई कर लो। आठ के साथ क्या करो, माइनस के एक सौ पच्चीस को मल्टीप्लाई। ऐसा करने से हमारा फ़ायदा ये है कि आठ की जब पाँच से मल्टीप्लाई होगी ना तो एट फाइव जब फोर्टी, मतलब इनको मल्टीप्लाई करके लास्ट में ज़ीरो आने वाला है। तो हमें जब लास्ट में ज़ीरो मिलता है ना तो आंसर मल्टीप्लाई का करना बहुत इजी हो जाता है। क्यों इजी हो जाता है? क्योंकि भैया जो लास्ट में ज़ीरो आती है ना उसको तो हम लास्ट में लगा दिया करते हैं। किसी भी नंबर में अगर लास्ट में ज़ीरो आएगी तो मल्टीप्लाई करने पे वो ज़ीरो लास्ट में ही लग जाती है, सिंपल है, ठीक है ना। तो हमें यहाँ पे वही प्रॉपर्टी फॉलो करनी है। अब प्रॉपर्टी का नाम क्या है, आपको पिछले को पार्ट में जो है वो तो मैंने बताई थी, आ, कौन सी प्रॉपर्टी बताई थी, Distributive property बताई थी। यहाँ पर जो है ना हम रीअरेंजमेंट कर दिया, मतलब क्वेश्चन में तो लिखा था आठ इंटू फिफ्टी थ्री और इंटू माइनस वन ट्वेंटी फाइव बाद में था, लेकिन मैंने इन्हें अलट पलट कर दिया, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई ना करके इसको इसके साथ कर दिया, और जो फिफ्टी थ्री लिखा हुआ था उसको बाद में लिख दिया यहाँ, ठीक है ना। तो ऐसे में जो प्रॉपर्टी यूज़ होगी इसको हम बोलेंगे यूजिंग associative property.
A double S O C I A T I V E, associative property. अब ये Associative property क्या होती है, एक एग्जाम्पल दे देता हूँ मैं। देखो two into three into four लिखा, ठीक है, मैं पहले टू की थ्री से कर दूँ, टू थ्री का क्या होता है सिक्स इंटू फोर, तो सिक्स इंटू फोर करके आंसर क्या आएगा ट्वेंटी फोर, ठीक है। एक और मल्टीप्लाई करता हूँ ऐसे ही, two into four into three, मतलब मैंने फोर को इधर कर दिया और थ्री को इधर, इनकी जगह को अलट पलट कर दिया। टू की मल्टीप्लाई पहले थ्री से हुई थी, अब मैं टू की मल्टीप्लाई पहले फोर से कर रहा हूँ। टू फोर का क्या होता है एट, एट इंटू थ्री क्या होता है ट्वेंटी फोर। तो हमने क्या देखा, आप जब तीन वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कर रहे होते हो, तीन वैल्यूज़ को जब मल्टीप्लाई कर रहे होते हो तो आप पहले की दूसरे से मल्टीप्लाई कर दो या फिर पहले की तीसरे से, जैसे कि मैंने यहाँ करा, पहला नंबर ये था और तीसरा नंबर ये था, तो आप जब अलट पलट करके भी मल्टीप्लाई करके देखते हो तो आंसर चेंज नहीं होता। यानी ए इंटू बी एक बार मल्टीप्लाई करो और बाद में सी से कर दो, या फिर आप ए इंटू सी पहले कर दो और बाद में बी से, आंसर तो सेम ही आना है। तो ऐसे जो प्रॉपर्टी होती है ना उसको हम बोलते हैं Associative property. तो क्वेश्चन में क्या लिखा था यहाँ, क्वेश्चन में लिखा था आठ की मल्टीप्लाई 53 से करो और बाद में 125 से करो। लेकिन मैंने क्या करा, मैंने अपना इजीनेस देखा कि मुझे इजी किस में पड़ेगा। मैंने 8 की मल्टीप्लाई 53 से ना करके 8 की मल्टीप्लाई पहले 125 से करके दिखाऊं, ये मैं सोच रहा हूं, क्योंकि इसमें मुझे ईजी पड़ेगा, क्योंकि एट फाइव या फोर्टी लास्ट में ज़ीरो आ जाएगा, इसलिए मैं जो है ना इन्हें रीअरेंज कर रहा हूँ। तो एट इंटू फिफ्टी थ्री ना करके पहले मैं एट इंटू माइनस ट्वेंटी फाइव कर रहा हूँ और बाद में फिफ्टी थ्री से करूँगा। तो हमने उलट पलट करे हैं, इसलिए जो प्रॉपर्टी है कौन सी है, Associative property. जब तीन चीज़ में उलट पलट होता है तो आप Associative property लिखेंगे, ठीक है। अब एट इंटू वन ट्वेंटी फाइव आप रफ में करके देख लो, ये वन ट्वेंटी फाइव है, वन ट्वेंटी फाइव और इसकी एट से, एट फाइव जा फोर्टी, फोर इधर, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस फोर ट्वेंटी, टू इधर, एट वन जा एट प्लस टू टेन। तो आपने क्या देखा यहाँ, यहाँ पे एट इंटू वन ट्वेंटी फाइव कर रहे हैं तो वन थाउजेंड आ रहा है, और साइन जो है वो किसका लगाएं, एट का तो प्लस था, एक सौ पच्चीस जो था वो माइनस का था, तो प्लस इंटू माइनस माइनस आएगा। तो हमने जब इनकी मल्टीप्लाई करी तो माइनस का वन थाउजेंड आया और बचा क्या फिफ्टी थ्री। अब देख लो हमारे लिए कितना आसान है मल्टीप्लाई करना। यहाँ वन थाउजेंड से फिफ्टी थ्री की होनी है, तो फिफ्टी थ्री की तो पहले आप वन से कर दो, फिफ्टी थ्री वन जा क्या होता है फिफ्टी थ्री, और जो थाउजेंड की तीन जीरो है वो तो लास्ट में लग जाएंगी, ख़त्म। बस अब साइन की बारी है, साइन लगा दो, माइनस और यहाँ प्लस, माइनस और प्लस क्या होता है माइनस, तो मल्टीप्लाई हमारे लिए कितना आसान हो गया वन थाउजेंड से करना। तो हमने यहाँ रीअरेंजमेंट किया तीन चीज़ को, और तीन चीज़ को जब रीअरेंजमेंट करा तो इस तरह से करा कि ज़ीरो बने।
तो तीन तरह तीन वैल्यू को रीअरेंज करते हैं तो Associative property कहलाएगी, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट का बी पार्ट। अब देखिए क्वेश्चन एट का सी, सी पार्ट, फिफ्टीन इंटू माइनस का ट्वेंटी फाइव इंटू माइनस का फोर इंटू माइनस का टेन। यहाँ पे चार चीज़ है और हेडिंग में लिखा था कि प्रॉपर्टी यूज़ करो, चाहे तीन चीज़ आए जैसे कि यहाँ थी तीन और उन्हें रीअरेंज करा था, चाहे चार चीज़ आए उनको भी रीअरेंज अगर करना पड़े तो प्रॉपर्टी तो वही है। कौन सी प्रॉपर्टी? एसोसिएटिव। यहाँ भी हम वही प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, Associative property. देखो रीअरेंजमेंट करते हैं, पंद्रह में ना लास्ट में पाँच आ रहा है और यहाँ पे चार, इनको साथ में लिखो एक ब्रैकेट में, क्योंकि हम जानते हैं फाइव की फोर से जब मल्टीप्लाई होगी ना, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो आराम से ज़ीरो मिल जाएगा लास्ट में, ठीक है। तो इसकी मल्टीप्लाई किसके साथ कर दी, इसके साथ। अब एक मल्टीप्लाई और लगाओ, अब एक बड़ी ब्रैकेट और बनाओ। अब जो है मैं माइनस पच्चीस को लिखूँगा, माइनस पच्चीस को मल्टीप्लाई किसके साथ, माइनस दस के साथ। इनको भी मल्टीप्लाई करके लास्ट में ज़ीरो आ जाएगा क्योंकि यहाँ दस से हो रही है। तो हमने यहाँ रीअरेंज कर दिया। क्वेश्चन में तो लिखा था पंद्रह इंटू माइनस पच्चीस करो, लेकिन मैं पंद्रह इंटू माइनस चार कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो रीअरेंजमेंट करा, Associative property है। अब आप साइन देखो, प्लस इंटू माइनस माइनस आएगा, फिफ्टीन फोर जा क्या होता है सिक्सटी, तो देखो ज़ीरो आ गया आराम से। अब बारी है इनकी, माइनस इसमें है, मल्टीप्लाई माइनस इसमें है, तो माइनस और माइनस क्या होता है प्लस। पच्चीस की दस से करो तो जब दस से करते हैं ना तो बस ज़ीरो लग जाता है, तो ट्वेंटी फाइव इंटू टेन क्या होगा टू फिफ्टी। अब बारी इन दोनों को करने की है, माइनस इंटू प्लस, माइनस और प्लस क्या होता है माइनस, इसकी लास्ट की ज़ीरो लास्ट में लगा दो, इसकी लास्ट की ज़ीरो लास्ट में लगा दो, बचा कौन, इधर बचा ट्वेंटी फाइव और इधर बचा सिक्स। ट्वेंटी फाइव की जब आप सिक्स से करोगे तो ट्वेंटी फाइव इंटू सिक्स करेंगे तो बन जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टी। रफ में आप करके देख लेना, ट्वेंटी फाइव सिक्स जा तो आंसर क्या आएगा वन हंड्रेड फिफ्टी, और दो ज़ीरो तो थी ही। तो फाइनली जो एट के सी पार्ट का आंसर आया वो आया फिफ्टीन थाउजेंड माइनस का, ठीक है। अब देखिए डी पार्ट, डी पार्ट में है माइनस का forty one into one hundred two, यहाँ पे तो दो ही वैल्यू है और वो कह रहा है कि आप प्रॉपर्टी यूज़ करो। अब दो वैल्यू में भाई क्या प्रॉपर्टी यूज़ करें, यहाँ पर आपको वन हंड्रेड टू को ब्रेक करना पड़ेगा। माइनस फोर्टी वन को तो आप टच भी नहीं करेंगे, ऐसे ही लिख दो।
मल्टीप्लाई भी ऐसे ही लिख दो। ये जो 102 दिख रहा है ना, 102, इसको आप तोड़ के दो हिस्सों में लिखो। 102 जो है वो 100 प्लस 2 होता है। मतलब कहने का मतलब है हमने यहाँ 102 को इस तरह से लिखना है कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़ीरो आ पाएँ। तो 102 में अगर ज़ीरो लानी है तो आपको 102 बनाने के लिए 100 में 2 को प्लस करना पड़ेगा। अब ये जो बाहर का माइनस फोर्टी वन है मल्टीप्लाई में ब्रैकेट के बाहर, ये इसमें भी बांट दो और इसमें भी बांट दो। बांट रहे हैं, बांटने को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव। तो यहाँ पर हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, Distributive property. ये प्रॉपर्टी यूज़ कर रहे हैं, ये लिखना पड़ेगा, Distributive property है ये। अब हम क्या करेंगे, माइनस फोर्टी वन की मल्टीप्लाई दोनों से करनी है एक एक करके। चलो पहले लिखते हैं minus forty one multiply with hundred, ठीक है, फिर प्लस लगाओ, माइनस फोर्टी वन की मल्टीप्लाई इस बार किससे करो, टू से। ये ब्रैकेट क्यों लगाई, क्योंकि भैया दो साइन एक साथ आ गए थे, एक तो ये प्लस और एक ये 41 में माइनस, इसलिए मुझे ब्रैकेट लगानी पड़ी यहाँ, ठीक है ना। अब आप जानते हो कि माइनस फोर्टी वन की हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना तो बहुत आसान है, माइनस का फोर वन और ये हंड्रेड की दो ज़ीरो लगा दो, ख़त्म। अब बारी है इनकी, 41 की 2 से करोगे, 41 मल्टीप्लाई 2 तो आंसर क्या बनेगा, रफ में करके देखना 82 बनेगा। अब साइन भी कर लो, एक प्लस है यहाँ और एक माइनस है यहाँ, प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस, आगे तो कोई साइन ही नहीं है तो प्लस और माइनस माइनस होता है, बस यहाँ माइनस लगा दो। अब अगला वर्क क्या करना है, इसमें भी माइनस, इसमें भी माइनस, माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस। साइन तो आप बड़े वाले का लगाओ, क्योंकि भैया हम यहाँ कहीं मल्टीप्लाई थोड़ी कर रहे हैं। क्या ये मल्टीप्लिकेशन है, कहीं पे मल्टीप्लिकेशन आई नहीं, तो जब मल्टीप्लिकेशन आती है ना तब हम बड़ा नहीं देखा करते। अब तो यहाँ मल्टीप्लिकेशन है ही नहीं, तो हमें बड़ी वैल्यू ही देखनी है। तो बड़ी वैल्यू कौन दिखाई दे रही है, 4100, उसका साइन माइनस था तो माइनस लगा दिया। फिर दोनों के साइन देखें, माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस, तो आप इन्हें प्लस कर लो और प्लस करके बन जाएगा 4182। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर डी पार्ट का। अब देखें इसका E part, part number E, E part में 625 है into minus thirty five plus minus six twenty five into sixty five. देखो ये ना कुछ कुछ पार्ट नंबर ए जैसा है, ए पार्ट जो मैंने आपको सिखाया था, ए पार्ट पे फोकस करो और आपको दिखाई देगा कि ये तो इसके जैसा ही दिखाई दे रहा है। देखो यहाँ पे दो चीज़ मल्टीप्लाई में थी, फिर प्लस आया था, फिर दो चीज़ मल्टीप्लाई में थी। यहाँ भी वैसी है, देखो दो चीज़ मल्टीप्लाई में है, फिर प्लस आया, दो चीज़ मल्टीप्लाई में है। सेम क्या है दोनों में, यहाँ पर है 625 और यहाँ पर भी 625, बट फ़र्क ये है कि ये जो 625 है ना इसमें प्लस है और ये जो 625 है इसमें क्या है, माइनस।
पिछले क्वेश्चन में देखो ए पार्ट में मैंने क्या करा था, सेम दिख रहा था कौन, 48 48, माइनस का था माइनस का था, तो मैंने इन्हें ब्रैकेट के बाहर कॉमन ले लिया था। दो बार दिख रहे थे लेकिन मैंने इसे ब्रैकेट के बाहर एक बार निकाल दिया था बाहर, ठीक है ना। यहाँ भी वही करना है, 625 इधर भी दिख रहा है इधर भी दिख रहा है, दो बार दिख रहा है, लेकिन हम इन्हें ब्रैकेट के बाहर निकाल देंगे। लेकिन उससे पहले इनके साइन को सेम करना पड़ेगा। इस 625 का साइन क्या है यहाँ, प्लस, इस 625 का साइन क्या है यहाँ, माइनस। आप एक काम करो, इस माइनस को यहाँ ले आओ, इससे मिला दो, ब्रैकेट के बाहर ले आओ, माइनस को ब्रैकेट के बाहर ले आओ, पीछे तो कुछ नहीं होगा, 625 ट्वेंटी फाइव इंटू माइनस थर्टी फाइव, इसको तो एज it is लिख दो। ये माइनस जब बाहर आएगा प्लस के पास तो माइनस और प्लस क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। और ब्रैकेट में क्या रह जाएगा, माइनस को तो मैं बाहर ले आया, माइनस जब बाहर आ जाएगा तो 625 बचेगा इंटू सिक्सटी फाइव। अब आप यहाँ देख लो और यहाँ देख लो, 625 यहाँ भी प्लस का दिख रहा है और यहाँ भी प्लस का दिख रहा है। तो क्वेश्चन में जो माइनस आ रहा था ना यहाँ 625 का, वो हमने बाहर करना है, बस इतना ध्यान रखना। अब हम क्या करेंगे, 625 यहाँ से भी और यहाँ से भी बाहर निकाल दो, ब्रैकेट के बाहर, ठीक है। मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई का साइन भी लगाना है, यहाँ लगा देता हूँ मैं, मल्टीप्लाई ब्रैकेट के बाहर। तो ये 625 जो है ये और ये जो 625 है ये हमने बाहर ब्रैकेट के लिख दिया है एक बार, अब इनको दोबारा नहीं लिखेंगे। बचा कौन, एक तो बचा ये माइनस का 35, एक बचा ये माइनस का साइन, ये तो बाहर लिख चुके हैं। आगे क्या बचा, 65, ठीक है जी, ये माइनस लगा दिया। इधर बचा हुआ नंबर क्या था, माइनस का 35, उधर बचा हुआ नंबर क्या था, प्लस या माइनस, इसमें तो कोई साइन नहीं है, तो बस ऐसे ही लिख दो 65, माइनस तो ये आ ही गया। अब ये प्रॉपर्टी कौन सी है, ये हमने डिस्ट्रीब्यूटिव वाली प्रॉपर्टी यूज़ करी, ठीक है। अब अगला वर्क क्या करेंगे, 625 को ऐसे ही लिखो, मल्टीप्लाई को ऐसे ही लिखो। आप इनमें बड़े दिखने वाले नंबर को देखो, बड़ा दिखने वाला नंबर कौन है, 65, जिसका साइन क्या है, माइनस, तो आप माइनस लगाओ, बड़े दिखने वाले का तो साइन लगाओ। अब माइनस और माइनस होता है प्लस, तो आप इन्हें प्लस कर दो, और जब प्लस करोगे ना तो ये बन जाएगा 100, तो इन्हें प्लस करते ही क्या बन गया, 100। अब 625 की 100 से मल्टीप्लाई करना तो बहुत आसान है, कैसे, 625 को ऐसे ही लिखो और 100 की दो ज़ीरो लास्ट में लगा दो। अब साइन बचा, इसका साइन प्लस, इसका साइन माइनस, तो प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस, तो फाइनल आंसर हो गया माइनस का 62,500। तो इस तरह से आप ये पार्ट नंबर ई करेंगे। अब आ जाते हैं एफ पार्ट पे। एफ पार्ट स्पेस थोड़ी कम बची है, एडजस्ट करके लिखते हैं। पार्ट नंबर एफ, क्वेश्चन है minus seventy five into minus forty nine plus seventy five plus seventy five. अब आगे तो कुछ है ही नहीं इसमें। देखो ये भी ना कुछ कुछ क्वेश्चन नंबर एट के ए जैसा ही है। देखो यहाँ पे भी सेवेंटी फाइव है मल्टीप्लाई में, मल्टीप्लाई में प्लस के आगे जब देखा तो वहाँ पे भी सेवेंटी फाइव है, लेकिन मल्टीप्लाई में कुछ है ही नहीं। तो आप इसमें मल्टीप्लाई बाय वन लिख दो, क्या फ़र्क पड़ रहा है? क्योंकि हम जानते हैं सेवेंटी फाइव की मल्टीप्लाई जब वन से होगी तो सेवेंटी फाइव ही होगा। तो भैया क्वेश्चन में सेवेंटी फाइव लिखा था तो उसमें हम अगर मल्टीप्लाई वन लिख देंगे तो मीनिंग में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो इसलिए मैंने खुद ही मल्टीप्लाई वन लगा दिया, उससे मीनिंग पे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, वो सेवेंटी फाइव ही माना जाएगा, ठीक है ना। अब इधर भी एक सेवेंटी फाइव दिखाई दे रहा है, इधर भी एक सेवेंटी फाइव दिखाई दे रहा है, बट फ़र्क ये है कि इस सेवेंटी फाइव में माइनस तो है नहीं, इस सेवेंटी फाइव में माइनस आ रहा है। तो ये तो भैया साइन सेम होने चाहिए। जैसे यहाँ ई पार्ट में देखा था हमने सिक्स ट्वेंटी फाइव जो था, यहाँ इस सिक्स ट्वेंटी फाइव में साइन क्या था, प्लस, माइनस तो था नहीं, जबकि इस वाले सिक्स ट्वेंटी फाइव में माइनस था, तो मुझे ये माइनस उठाकर बाहर लाना पड़ा था। अब यहाँ भी कुछ चेंज करने पड़ेंगे, चेंजेस, क्या चेंजेस करें भैया? आप यहाँ एक काम करो, ये जो सेवेंटी फाइव है इसका साइन माइनस है और मल्टीप्लाई में जो ये फोर्टी नाइन है इसका साइन माइनस है, तो आप इन दोनों माइनस को ना आपस में मल्टीप्लाई कर लो। देखो अगर ये माइनस इस माइनस से मल्टीप्लाई हो जाए तो माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से जब करते हैं तो आप जानते हैं माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस। तो यहाँ पर ये माइनस अपने आप ही क्या हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। क्यों ख़त्म हो जाएंगे? क्योंकि जब माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से होगी तो वो तो प्लस बन जाएगा, ठीक है ना। बात क्लियर हुई मैंने क्या कहा? माइनस की मल्टीप्लाई जब माइनस से होती है तो वो तो प्लस बन जाता है, तो ये माइनस तो अपने आप ही ख़त्म हो रहे हैं। तो यहाँ पर आप एक वर्ड लगाओ और, और we are changing the question, हम क्वेश्चन को चेंज कर रहे हैं। माइनस की मल्टीप्लाई माइनस से करके प्लस बना दिया, तो क्वेश्चन दिखाई देगा seventy five into forty nine plus seventy five into one, ठीक है जी। माइनस इंटू माइनस प्लस हो चुका है और वो हमने माइनसों को हटा दिया। आगे सेवेंटी फाइव में कोई नंबर नहीं था तो वहाँ मल्टीप्लाई वन लगा दिया। अब इन दोनों में से ये इन दोनों में 75 जो है और इन दोनों में 75 जो है, उसको 75 को आप बाहर निकाल दो तो ब्रैकेट में रह जाएगा 49 और एक ये प्लस और आगे का 1, तो यानी आंसर आएगा 75 मल्टीप्लाई 49 प्लस 1 क्या होता है, 49 प्लस 1 होता है 50। अब ये मल्टीप्लाई कहाँ से आया, ये ब्रैकेट है ना, ब्रैकेट का मतलब ही मल्टीप्लाई है, जो ब्रैकेट के बाहर है उसकी मल्टीप्लाई ब्रैकेट के अंदर से करनी है। यहाँ पे आप मल्टीप्लाई लगा लोगे तो भी ठीक है। देखो मैंने यहाँ लगवाए थे मल्टीप्लाई 625 के साथ मल्टीप्लाई, 48 के साथ मल्टीप्लाई, जो ब्रैकेट के बाहर लिया था, ठीक है ना। नहीं भी लगाओगे ना मल्टीप्लाई तो वो अंडरस्टूड है, ब्रैकेट जब आता है ना तो बाहर वाले की अंदर वाले से मल्टीप्लाई हुआ करती है, नहीं भी लगाएंगे ना तो भी ठीक होगा वो। अब आप मल्टीप्लाई कर लो, 75 की रफ में करना 5 से, तो जब 75 इंटू फाइव करेंगे ना तो आपका आंसर बनेगा 375, और जो ये लास्ट की ज़ीरो थी वो लास्ट में आ जाएगी। तो ये हो गया फाइनल आंसर एफ पार्ट का। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 8 के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, question number 9 A part, write the sign of the product. यहाँ पर हमें जो लिखने को कहा है वो कहा है कि साइन बताओ, साइन या तो प्लस या फिर माइनस। अब आगे क्या बोला है देखो, if 7 negative and 11 positive integers, वो कह रहा है एक इंटीजर और दूसरा इंटीजर, वो कह रहा है 7 तो माइनस के integers हों, ब्रैकेट में यहाँ जो इंटीजर आएंगे वो माइनस के इंटीजर आएंगे, कितने, 7 इंटीजर, तो पावर में लिखो माइनस जो है ना, देखो 7 इंटीजर है, सपोज करो minus two, minus three, minus five, minus four, minus one, minus nine, मैंने कितने लिख दिए, 1 2 3 4 5 6, एक और लिख देते हैं माइनस का 8। मैंने ये 7 इंटीजर लिख दिए और ये सातों के सातों इंटीजर जो है ना वो माइनस के हैं, नेगेटिव इंटीजर। तो वो कह रहा है 7 माइनस के नंबर हैं, जैसे कि मैंने एग्जाम्पल लिए ये, ठीक है। तो माइनस के नंबर 7 हैं, तो माइनस कितनी बार आया, 1 2 3 4 5 6 7। तो जब नंबर ही माइनस के 7 लिए हैं तो माइनस कितनी बार दिखाई देगा, 7 बार। यानी आप इसको इस तरह से लिखोगे, माइनस जो है वो कितने टाइम्स आ रहा है, 7 टाइम्स, तो 7 टाइम्स को कहाँ लिखोगे, पावर में, ठीक है। Minus is coming how many time, 7 time, इसलिए पावर में लिख दिया 7। एंड 11 पॉजिटिव integers, अब जो है वो प्लस के इंटीजर हैं, कितने हैं प्लस के इंटीजर, 11 बार, तो प्लस जो है वो 11 बार आएगा, 11 टाइम, तो इसलिए पावर में क्या लिखो, 11। वो कह रहा है 7 माइनस के नंबर लो, ये ले लिए, माइनस की वैल्यूज 7 होंगी, 11 पॉजिटिव लो तो प्लस के नंबर कितने होंगे, 11, यहाँ लिख दिए।
Are multiplied, वो कह रहा है इनको जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर में क्या साइन आएगा वो बताना है। हेडिंग में ये लिखा था ना राइट the sign, तो आपको इनकी मल्टीप्लाई करके बताना है जो आंसर बनेगा उसमें साइन क्या आएगा। बहुत ही ईजी तरीका क्या है, माइनस की पावर अगर ऑड हो, क्या बोला मैंने, माइनस की पावर ऑड, ऑड मतलब टू के टेबल में ना आता हो। देखो सात है, सात टू के टेबल में आता ही नहीं, तो जब माइनस की पावर ऑड होती है ना तो आंसर में माइनस आता है। ठीक है, क्या बोला, माइनस की पावर अगर ऑड होगी तो सब नंबर को जब मल्टीप्लाई करेंगे सातों के सातों नंबर को तो आंसर में माइनस आएगा। सपोज करो माइनस की पावर सात ना होता आठ होता, आठ जो है ना वो तो ऑड होता ही नहीं, वो तो एक इवन नंबर है। तो जब माइनस के आठ नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई होंगे तो आंसर माइनस का नहीं बनेगा, क्या बनेगा, प्लस का बनेगा। तो सिंपल तरीका क्या याद रखना है, माइनस ऑड नंबर बार आएगा तो आंसर में माइनस लगेगा, माइनस ऑड नंबर बार ना हो इवन नंबर बार हो, जैसे माइनस की पावर आठ या माइनस की पावर चार, तो आंसर मल्टीप्लाई करके माइनस का नहीं बनेगा, कैसा बनेगा, प्लस का बनेगा। ठीक है ना, तो ऑड है पावर तो माइनस में, इवन है पावर तो प्लस में। ठीक है, मल्टीप्लाई, यहाँ पे प्लस की पावर है, इसमें इवन ऑड नहीं देखना पड़ता, किसमें, प्लस में। प्लस में इवन या ऑड पावर नहीं देखनी होती, प्लस की पावर कुछ भी हो, इवन हो या ऑड, आंसर तो प्लस में ही आएगा। बात क्लियर हो गई क्या कहा, एक बार और रिपीट करता हूं मैं। यहाँ पे माइनस कितने टाइम्स था, सेवन टाइम, और सेवन एक ऑड नंबर है तो इसका मतलब आंसर माइनस में आएगा। प्लस कितने टाइम है, इवन हो या ऑड, उससे हमें देखने की जरूरत ही नहीं, उससे हमें कोई मतलब ही नहीं है। माई प्लस की पावर में, प्लस की पावर में कुछ भी होता हो आंसर तो प्लस में ही आएगा। अब माइनस इंटू प्लस करेंगे तो माइनस, यानी फाइनल आंसर क्या बनेगा, नेगेटिव। ये हो गया फर्स्ट पार्ट। पार्ट बी देखो, बारह नेगेटिव नंबर है तो माइनस कितनी बार आएगा, बारह बार, तो पावर में लिख दो बारह। पंद्रह पॉजिटिव नंबर है, प्लस के नंबर कितने हैं वो पावर में लिख दो पंद्रह। आर मल्टीप्लाइड, वो कह रहा है इनको आप मल्टीप्लाई करो तो साइन क्या आएगा वो बताओ। देखो यहाँ माइनस है, माइनस की पावर जो आई है, माइनस की पावर वो टू के टेबल वाली है, टू के टेबल वाली मतलब इवन। तो जब माइनस की पावर ऑड होती है तो आंसर क्या बनता है, माइनस में बनता है। और जब माइनस की पावर इवन होती है टू के टेबल वाली तो आंसर नेगेटिव नहीं बनता, क्या बनता है, पॉजिटिव बनता है। तो यहाँ पे आंसर माइनस की पावर इवन आ रही थी टू के टेबल वाली, तो आंसर क्या बनेगा, पॉजिटिव। इंटू प्लस की पावर क्या है यहाँ, इवन या ऑड कुछ भी हो, मैंने अभी ऊपर बताया था, प्लस की पावर कुछ भी हो हमें देखने की जरूरत ही नहीं, आंसर तो प्लस का ही आना है।
अब प्लस इंटू प्लस प्लस होता है, तो फाइनल आंसर जो बनेगा वो क्या बनेगा, पॉजिटिव बनेगा, ठीक है। तो ये इसी तरह से आपको लिख के दिखाना है, ठीक है। सिंपल है, कोई ज़्यादा डिफ़िकल्टी वाला काम नहीं है इसमें। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर नाइन करेंगे। अब आ जाते हैं लास्ट क्वेश्चन पे, Question number ten, A part, what will be the result. वो पूछ रहा है आपका आंसर क्या होगा, रिजल्ट मतलब आंसर। वो कह रहा है minus one is multiplied to itself twenty time. वो कह रहा है आप माइनस वन को मल्टीप्लाई करो कितनी बार, ट्वेंटी टाइम। तो मैं क्या इसमें अब माइनस वन बीस बार लिखूं बैठ के, बहुत देर लगेगी भैया, बीस बार क्यों लिखूं। अगर वो कहेगा सौ बार मल्टीप्लाई करो तो क्या मैं सौ बार लिखूंगा उसे बैठ के? नहीं। क्या करना है इसके लिए, आप जो है माइनस वन की पावर लिख दो। माइनस वन को मल्टीप्लाई कितनी बार करना है, ट्वेंटी टाइम्स। अभी पिछले क्वेश्चन नाइन में भी बताया था, ट्वेंटी टाइम्स, टाइम्स, टाइम्स कहाँ लिखा जाएगा, पावर में, ठीक है। अब इस माइनस को देखो, माइनस की पावर को देखो, पावर कैसी है, इवन, टू के टेबल वाली। नाइन्थ क्वेश्चन में ध्यान करो मैंने क्या बताया था कि जब माइनस की पावर टू के टेबल वाली होती है इवन, तो आंसर माइनस का नहीं होता, प्लस का होता है, ठीक है ना। वन की पावर भी है ट्वेंटी, ये जो ट्वेंटी है ना ये दोनों की पावर है, माइनस की भी पावर है ट्वेंटी और वन की भी पावर है ट्वेंटी। ये तो ब्रैकेट के बाहर लगाया ना मैंने, जब ब्रैकेट के बाहर लगाया तो इसका मतलब ये वन के लिए भी है और माइनस के लिए भी है। तो माइनस की पावर इवन थी तो, तो आंसर प्लस का बन गया। अब वन की पावर ट्वेंटी है, वन की पावर ट्वेंटी हो या वन की पावर हंड्रेड हो या वन की पावर थ्री हो, आंसर तो वन ही रहेगा। करके देख लो, one into one into one, तीन बार करोगे तो वन वन जा वन, वन वन जा वन, चार बार करके देख लो, one into one into one into one, one one जा वन, फिर वन वन जा वन, फिर वन वन जा वन। अब भैया जितनी भी पावर हो आंसर तो वन ही आना है। किसकी पावर, वन की पावर कुछ भी हो आंसर वन ही आएगा। तो माइनस वन की पावर ट्वेंटी है तो आंसर वन ही आएगा, प्लस में आएगा। क्यों माइनस में क्यों नहीं आएगा? क्योंकि भैया माइनस की पावर इवन थी इसलिए आंसर प्लस में बनेगा। तो ये हो गया आपका ए पार्ट। अब बी पार्ट देख लेते हैं। Minus one multiply to itself nine time, वो कह रहा है माइनस वन को मल्टीप्लाई करो नौ टाइम्स, तो टाइम्स कहाँ लिख दो, पावर में। And then one is multiplied, और फिर one is multiplied to it इसमें मल्टीप्लाई करो किसको, वन, कितने टाइम, फाइव टाइम, ऐसे ही तो बोला। देखो माइनस वन को मल्टीप्लाई करो खुद से नौ बार, तो माइनस वन की पावर क्या हो गया, नौ, और फिर वन को मल्टीप्लाई करो इट, मतलब इसमें जो आंसर यहाँ आया था इसमें वन को मल्टीप्लाई कर दो कितने टाइम्स, फाइव टाइम्स, तो पावर क्या आ गया, फाइव। अब आ जाओ माइनस पे, देखो माइनस की पावर क्या नज़र आई यहाँ, जो माइनस की पावर है नाइन, नाइन एक ऑड नंबर है, टू में तो आता नहीं, तो आंसर में माइनस आएगा। अब ये जो नौ थी ये सिर्फ माइनस पे नहीं थी, ये वन पे भी थी, तो वन की पावर नौ हो या नौ सौ हो, कुछ भी हो, आंसर तो वन ही आएगा। मल्टीप्लाई, देखो इसमें माइनस का तो नामो निशान ही नहीं है कहीं, जब माइनस का नामो निशान ही नहीं है तो आंसर में भी माइनस नहीं आएगा। वन की पावर फाइव है ये, वन की पावर फाइव हो या टेन हो, आंसर तो वन ही आएगा। अब इसका माइनस और इसका कोई साइन ही नहीं है यहाँ, तो प्लस है, तो माइनस और प्लस क्या हो गया, माइनस वन इंटू वन क्या हो गया, वन, यानी फाइनल आंसर जो आएगा बी पार्ट का वो आपका क्या आएगा, माइनस का वन। तो इस तरह से आप ये टेंथ के दोनों पार्ट करेंगे। So now this exercise is over. I hope आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर जरूर करें। In the next video I will give you next exercise.